अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha Medical Education. Previous video में हम लोगों ने अपने upper limb के पार्ट्स को डिस्कस किया था ब्रीफली, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन देखा था। अब हम लोग एनाटमी का, upper limb anatomy का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग upper limb की bones को डिटेल्ड पढ़ेंगे। सबसे पहले जो हमारे upper limb में bone आती है वो है clavicle bone. Chapter 2 है bones, जिसमें आती है clavicle. There are two clavicles in our body, right clavicle and left clavicle. दोनों clavicle के दरमियान एक bone होती है जिसको हम स्टर्नम bone कहते हैं। दोनों के जो मीडियल एंड है वो स्टर्नम के साथ अटैच होते हैं और जो लेटरल एंड है वो एक्रोमियन प्रोसेस ऑफ स्कैपुला के साथ अटैच होते हैं। सबसे पहले हमें मीडियल और लेटरल जो टर्म्स हैं ये क्लियर होना चाहिए। मीडियल होता है towards the centre of body और लेटरल होता है away from the centre of body. तो ये दोनों एंड्स जो हैं वो away from the centre of body हैं, तो ये हमारे पास लेटरल हैं, और ये दोनों एंड्स हमारे पास towards the centre of body हैं, तो ये दोनों एंड हमारे पास मीडियल एंड हैं। सो हम इसको स्टर्नल एंड भी कह सकते हैं और मीडियल एंड भी कहते हैं, और इसको हम लोग यानी लेटरल एंड को हम लोग एक्रोमियल एंड भी कहते हैं, क्योंकि ये एक्रोमियन प्रोसेस ऑफ स्कैपुला के साथ अटैच होता है। यहाँ पर कुछ पेक्यूलरिटीज़ हैं clavicle bone की। Only long bone lies horizontally, this is the only long bone, यानी clavicle एक ऐसी लॉन्ग bone है जो सिर्फ हॉरिजॉन्टली लाई करती है, अदरवाइज़ जो हमारी बॉडी की दूसरी लॉन्ग bones हैं वो वर्टिकली लाई करती हैं, जैसे humerus, femur, radius, ulna, tibia, fibula वगैरह। और दूसरा ये है कि सबक्यूटेनियस थ्रू आउट, यानी स्किन के बिलो बिल्कुल सबक्यूटेनियस, इसके ऊपर मसल वगैरह ऊपर लाई नहीं करते, हम इजीली इसको पल्पेट कर सकते हैं। Then first bone start to ossify, यानी जब बेबी की डेवलपमेंट हो रही होती है, डेवलप, डेवलपमेंटल ड्यूरेशन में सबसे पहले clavicle bone ही ओसिफाई होती है। Only long bone which has two ossifying ends, यानी सिर्फ ये ऐसी bone है लॉन्ग bone में से जिसके दो ओसिफाइंग एंड्स होते हैं। नो मेडुलरी कैविटी, इसकी कोई मेडुलरी कैविटी नहीं होती, जैसे कि ह्यूमरस और फीमर वगैरह और लॉन्ग bones में होती हैं। Pierced by supraclavicular nerve, it receives upper limb weight through lateral one third and shift and shift to axial skeleton through medial two third. हमने इसकी डिवीजन की हुई है, यानी ये इसका मीडियल एंड है और ये लेटरल एंड है। जो इसका मीडियल एंड है उसको हम टू थर्ड कहते हैं और लेटरल एंड की डिवीजन हमने की हुई है वन थर्ड। यानी ये क्या करती है, हमारा जो upper limb है उसका वेट रिसीव कौन करता है, clavicle का लेटरल वन थर्ड, और शिफ्ट कौन करता है एक्सियल स्केलेटन को, यानी स्टर्नम को कौन सा एंड, अ, शिफ्ट करता है, medial two third of clavicle bone. So receive upper limb weight through lateral one third and shift axial skeleton to, uh, to axial skeleton through medial two third.
अब हम इसमें देखेंगे साइड डिटर्मिनेशन, यानी हमने ये देखना है कि ये हमारी लेफ़्ट साइड की clavicle है या राइट साइड की। इसको डिसाइड करने के लिए हमें हमारे पास थ्री पॉइंट्स हैं। फर्स्ट पॉइंट में हम लोग देखेंगे लेटरल एंड को और मीडियल एंड को, सेकंड में हम लोग शाफ्ट को देखेंगे और थर्ड में हम लोग इसकी सरफेसेस को देखेंगे, सुपीरियर एंड इंफीरियर सरफेस। जो इसका लेटरल एंड होता है clavicle bone का वो फ्लैट होता है और जो मीडियल एंड होता है वो हमारे पास क्वाड्रिलेटरल होता है। जो फ्लैट एंड होता है उसकी दो सरफेस और दो बॉर्डर होते हैं और जो हमारे पास मीडियल एंड होता है वो क्वाड्रिलेटरल होता है, उसकी चार सरफेसेस होती हैं, superior surface, inferior surface, anterior surface and posterior surface. इसमें कोई बॉर्डर नहीं होता। अब हम शाफ्ट को देखेंगे। शाफ्ट जो है वो इसकी कर्व्ड होती है, convex forward and concave forward, यानी इसका जो मीडियल पार्ट होता है वो कन्वेक्स होता है फॉरवर्ड और जो लेटरल पार्ट होता है वो हमारे पास कनकेव होता है फॉरवर्ड। जैसे कि ये हमारे पास मीडियल पार्ट है और ये फॉरवर्ड कन्वेक्स है और ये हमारे पास लेटरल पार्ट है, यानी वन थर्ड ये क्या है, कनकेव फॉरवर्ड है। और जो इसकी थर्ड पॉइंट है सरफेस का है, जो इसकी सुपीरियर सरफेस होती है वो स्मूथ ही होती है, इसलिए जो हम ज़्यादातर फोकस जो करते हैं वो इन्फीरियर सरफेस है। इन्फीरियर सरफेस में एक ग्रूव होती है जिसको हम सबक्लेवियन ग्रूव कहते हैं। और हमने क्या, ये बेसिकली एक लैंडमार्क है, इसकी साइड इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है साइड डिटर्मिनेशन में। हमने क्या करना होता है, जो सबक्लेवियन ग्रूव होती है इसको इन्फीरियरली रखना होता है, जिससे हमें आइडिया हो जाता है कि ये किस साइड की clavicle bone है। अब हम clavicle के शाफ्ट और एंड्स को देखेंगे। clavicle की जो शाफ्ट है उसको हमने लेटरल वन थर्ड और मीडियल टू थर्ड में डिवाइड किया था। और एंड्स जो होते हैं हमारे पास दो एंड होते हैं, lateral end and medial end. Lateral end को हम एक्रोमियल एंड भी कहते हैं और मीडियल एंड को हम स्टर्नल एंड भी कहते हैं। सबसे पहले जो हम शाफ्ट का है लेटरल वन थर्ड देख लेते हैं। जो लेटरल वन थर्ड होता है वो हमारे पास फ्लैट होता है और उसके टू बॉर्डर्स और टू सरफेसेस होती हैं। जो बॉर्डर्स होते हैं वो एक एंटीरियर बॉर्डर होता है और एक पोस्टीरियर बॉर्डर होता है। जो लेटरल वन थर्ड का एंटीरियर बॉर्डर होता है वो कनकेव होता है और जो लेटरल वन थर्ड का पोस्टीरियर बॉर्डर होता है वो हमारे पास कन्वेक्स होता है। और इसकी जो दो सरफेसेस हैं, एक सुपीरियर सरफेस है और एक इंफीरियर सरफेस है। जो सुपीरियर सरफेस होती है वो सबक्यूटेनियस होती है और जो इंफीरियर सरफेस होती है उसमें क्या होती है, एक एलिवेशन और एक रिज होती है। एलिवेशन जो होती है उसको हम बोलते हैं कोनॉइड ट्यूबरकल और जो रिज होती है हम उसको बोलते हैं ट्रेपिजोइड रिज। नेक्स्ट आता है हमारे पास मीडियल टू थर्ड। जो मीडियल टू थर्ड है वो हमारे पास क्वाड्रिलेटरल एंड होता है उसका और वो राउंडेड सा होता है, फ्लैट नहीं होता। और उसमें हमारे पास चार सरफेसेस होती हैं, anterior surface, posterior surface, superior surface and inferior surface.
जो हमारे पास इंफीरियर सरफेस होती है उसमें हमारे पास ओवल इंप्रेशन होता है एट मीडियल एंड, यानी मीडियल टू थर्ड के भी जो इंफीरियर सरफेस है उसकी मीडियल साइड पे हमारे पास ओवल इंप्रेशन होता है और लॉन्गिट्यूडनल सबक्लेवियन ग्रूव होती है। थर्ड पे आता है हमारे पास न्यूट्रिएंट फोरामेन। अब हम देखेंगे clavicle के एंड्स को। ये थे हमारे पास शाफ्ट के part, lateral one third and medial two third. अब हम देखेंगे एंड्स को। हमारे पास एंड्स होते हैं दो, lateral end and medial end. Lateral को हम कहते हैं अक्रोमियल एंड क्योंकि ये एक्रोमियन प्रोसेस ऑफ स्कैपुला के साथ अटैच होता है, और जो मीडियल एंड होता है इसको हम स्टर्नल एंड क्योंकि स्टर्नम के साथ अटैच होता है। जो एक्रोमियल एंड होता है उसके उसके ऊपर हमारे पास एक्रोमियो क्लेविकुलर लिगामेंट अटैच होता है, और जो हमारे पास स्टर्नल एंड होता है उस पर हमारे पास स्टर्नो क्लेविकुलर लिगामेंट अटैच होता है।
अब हम clavicle bone के attachments देखेंगे। सबसे पहले साइड डिटर्मिनेशन करना है कि किस साइड की clavicle bone है। इंफीरियर सरफेस पे हमारे पास सबक्लेवियन ग्रूव प्रेजेंट है और जो सुपीरियर सरफेस है वो हमारे पास स्मूथ है। और जो हमारे पास क्वाड्रिलेटरल एंड है वो हमारे पास मीडियल साइड पे आएगा और जो हमारे पास फ्लैट एंड है वो लेटरल साइड पे आएगा। So it is the left side clavicle bone. अब हम इसके attachments देखेंगे। लेटरल एंड पे हमारे पास जो है वो जॉइंट कैप्सूल अटैच होता है एक्रोमियो क्लेविकुलर जॉइंट के लिए, और मीडियल एंड पे हमारे पास फाइब्रस कैप्सूल, आर्टिकुलर कार्टिलेज और इंटरक्लेविकुलर लिगामेंट अटैच होता है स्टर्नल एंड पे अटैच, स्टर्नम के साथ अटैच अटैच होने के लिए स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट बनता है। अब हम देखेंगे इसका anterior border. Lateral one third पहले डिस्कस करेंगे, then medial two third. This is the lateral one third. इसका जो हमारे पास एंटीरियर बॉर्डर है इस एरिया पे हमारे पास डेल्टोइड मसल की ओरिजिन होती है, और जो इसका पोस्टीरियर बॉर्डर है, posterior border of lateral one third, इस एरिया पे हमारे पास insertion of the trapezius muscle होती है। और इसकी जो इंफीरियर सरफेस है लेटरल वन थर्ड की, lateral one third of clavicle bone, इसकी जो इंफीरियर सरफेस है इसके ऊपर हमारे पास कोनोइड एंड ट्रेपिजोइड जो है वो रिज प्रेजेंट होती है, और यहाँ पर conoid and trapezoid part of coracoclavicular ligament attach होता है। और जो हमारे पास अब मीडियल टू थर्ड पार्ट है इसमें इसका जो इंटीरियर इंटीरियर सरफेस है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ फोर सरफेस है, इसमें कोई बॉर्डर प्रेजेंट नहीं होता। जो इसकी इंटीरियर सरफेस है इसके ऊपर मोस्ट ऑफ दी एरिया पर पेक्टोरलिस मेजर मसल की ओरिजिन होती है। जो half of the rough area यहाँ पर जो रिमेनिंग है उस एरिया पर क्या होता है, जो हमारे पास clavicular head of sternocleidomastoid muscle attach होता है। स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड मसल हमारे नेक में प्रेजेंट होता है। स्टर्नोक्लेविकुलर मीन ये स्टर्नम और clavicle दोनों के साथ अटैच होता है। इसके दो हेड होते हैं, स्टर्नल और क्लेविकुलर हेड। जो इसका क्लेविकुलर हेड है वो इस एरिया पर अटैच होता है।
इसकी इंफीरियर सरफेस पे, inferior, this is the inferior surface of the medial two third of the clavicle bone. इस एरिया के मीडियल एंड पे, इंफीरियर सरफेस के मीडियल एंड पे हमारे पास कोस्टोक्लेविकुलर लिगामेंट अटैच होता है। उसके अलावा ये इस एरिया पे यानी इस इंफीरियर सरफेस पे जो कि इम्पोर्टेंट लैंडमार्क है हमारा साइड डिटर्मिनेशन का, यहाँ पर सबक्लेवियन ग्रूव प्रेजेंट होती है, यहाँ पर इंसर्शन होता है सबक्लेवियन सबक्लेवियस मसल का। और जो मार्जिन होती है सबक्लेवियन ग्रूव की वो अटैचमेंट प्रोवाइड करता है क्लेवीपेक्टोरल फेशिया की। और जो हमारे पास पोस्टीरियर सरफेस है, posterior surface of medial and medial two third of clavicle bone, ये हमें प्रोवाइड करता है स्टर्नोहायोइड मसल की ओरिजिन। स्टर्नोहायोइड मसल भी हमारे नेक के एरिया में प्रेजेंट होता है। स्टर्नो मीन स्टर्नम के साथ अटैच होता है, हायोइड बोन हमारी नेक में होती है, उसका ओरिजिन जो है वो हमारे पास posterior surface of posterior surface of medial two third of clavicle bone पे अटैच होता है, ओरिजिन ऑफ स्टर्नोहायोइड मसल। ये थी हमारी अटैचमेंट्स clavicle bone.